नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज आप सभी के साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ दो इतनी बढ़िया सी रेसिपी जिसे बनाना तो आसान है और इसे खाने में तो मज़ा ही आ जाता है। तो सबसे पहले आपके साथ मैं शेयर करूँगी ओक्रा राइस, बहुत ही मज़ेदार, और इसी के साथ मैं आपको बताऊँगी कि आप घर पर ही रेस्टोरेंट स्टाइल वाला प्याज का रायता कैसे बनाएं। अभी लॉकडाउन चल रहा है, सब बंद है, तो ये दो रेसिपी इतनी मज़ेदार है, तो देर नहीं करते हैं, इन दोनों रेसिपीज़ को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे ओक्रा राइस। तो उसके लिए मैं मसाला बनाऊंगी, तो मैंने यहाँ पर मिक्सर ले लिया। इसमें हम डालेंगे आधा कप चना दाल, इसमें से हम एक चम्मच जितनी बचा के रखेंगे। फिर यहाँ पर मैंने लिया है डेसिकेटेड कोकोनट, ये मैंने लिया है दो चम्मच जितना, ये डाल देंगे। आठ से दस मैंने लहसुन की कलियाँ ली, ये डाल देंगे। और मैंने लिया एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये भी हम डाल देंगे और इसे ढककर हम पीस लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से पीस लिया, हमारा मसाला तैयार है। मैं आपको चम्मच में भी दिखा देती हूँ। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि डेसिकेटेड कोकोनट लिया, आप ताज़ा नारियल को भी कद्दूकस करके डाल सकते हैं। और अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर नहीं तो आप लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मसाला तैयार है। अब यहाँ पर मैंने लिया है एक कप नॉर्मल चावल। आप चाहे तो इसकी जगह पर बड़े चावल ले सकते हैं, बासमती, छोटे चावल, कोई भी चावल लीजिए और इसे तीन से चार पानी से अच्छे से धो लीजिए। हाथों की मदद से इसे अच्छे से आपको वॉश कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने चावलों को अच्छे से धो लिया है। अब मैं रख रही हूँ गैस के ऊपर ये कुकर। हम कुकर में डालेंगे सबसे पहले डेढ़ कप पानी। तो यहाँ पर मैंने इस कप से डेढ़ कप पानी डाल दिया है। इसी के साथ जो हमने चावल को धो के रखा था वो चावल सारे इसके अंदर हम डाल देंगे। तो सबसे पहले जो हम ओक्रा राइस बना रहे हैं तो उसके लिए हम चावल को पकाएंगे, उसके बाद हम ओक्रा राइस में ये चावल को डालेंगे। पके हुए चावल इसके अंदर हमें डालने हैं। चावलों को डालने के बाद स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए और अच्छे से इसे मिला लीजिए। मिलाने के बाद इसे ढक लेना है और इसे दो सीटी आने तक आपको पकाना है। प्रेशर ख़त्म हो जाए उसके बाद ही हम ढक्कन खोलेंगे। तो यहाँ पर दो सीटी लग चुकी है और इसका प्रेशर भी अच्छे से ख़त्म हो चुका है। अब हम ढक्कन को हटा लेंगे और आप देख सकते हैं हमारे जो चावल है अच्छे से पककर तैयार है। एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ कितने खिले खिले हैं। इसे हम प्लेट में निकालेंगे और थोड़ा सा बीच बीच में फैलाते हुए ठंडा कर लेंगे। गरम गरम हमें नहीं डालना है। अब यहाँ पर मैंने ली है भिंडी, तो ये मैंने लिए दो सौ पचास ग्राम और इसे मैंने इस तरह से काट लिया है। आप देख सकते हैं इसे मैंने अच्छे से धोकर कपड़े से पोंछ लिया था, उसके बाद इस तरह से काट लिया है। अब इसे हमें फ्राई करना है। तो कढ़ाई में मैंने डाल दिया है तीन चम्मच तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाए तो ये भिंडी के टुकड़े हम इसके अंदर डाल देंगे। ये टुकड़े डालने के बाद आंच को आपको तेज़ ही रखना है और इसे लगातार चलाना है। वैसे तो हम भिंडी को ढककर पकाते हैं, पर जब भी आप ये ओक्रा राइस बनाएं तो इसे हमें खुला ही पकाना है। लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट तक आपको इसे क्रंची होने तक पकाना है। आपको भिंडी को एकदम सॉफ्ट नहीं होने देना है, क्रंची होने तक पकाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट हो चुके हैं और हमारी जो भिंडी है अच्छी सी एकदम कुरकुरी क्रंची हो चुकी है। तो अब हम गैस को बंद कर लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे जो चावल है वो भी ठंडे हो चुके थे, क्योंकि हमें गर्म चावल नहीं डालने, नहीं तो वो टूट भी सकते हैं। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाए इसके अंदर हम डालेंगे दो चम्मच मूंगफली के दाने। इसी के साथ इसमें मैं डालूंगी बची हुई एक चम्मच चना दाल। इसी के साथ इसमें मैं डालूंगी दो चम्मच उड़द दाल। ये तीनों डालने के बाद आपको इसे लगातार चलाना है और दो से तीन सेकंड तक इसे भून लेना है। ज़्यादा नहीं भूनिएगा, आँच आपको तेज़ी रखनी है और इसे भून लेना है। ज़्यादा भूनेंगे तो ये जल जाएगा और अच्छा नहीं लगेगा। अब इसके अंदर हम डालेंगे आधी चम्मच राई। इसी के साथ इसमें मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच जीरा। इसी के साथ इसमें मैं डाल रही हूँ आठ से दस कड़ी पत्ते और आधी छोटी चम्मच हींग। अब इसी के साथ इसमें मैं डाल रही हूँ दो कश्मीरी लाल मिर्च। अब इसे भी हम हल्का सा एक दो सेकेंड के लिए भून लेंगे। तो जैसे ही एक दो सेकेंड हो जाए तो अब इसके अंदर मैं डालूँगी आधी चम्मच हल्दी पाउडर। तो यहाँ पर मैंने हल्दी पाउडर भी डाल दिया है। थोड़ा सा इसे मिला लेंगे और जो हमारे पके हुए चावल थे वो अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। अब इसके अंदर हम डालेंगे। हम गरम गरम चावल डालते हैं तो उससे क्या होता है, चावल टूट जाते हैं मिक्स करते टाइम, तो गरम ना डालें। चावलों को डालने के बाद जो सबसे पहले हमने मसाला तैयार किया था ये भी डाल देंगे। ये मसाला से जो ये राइस है ओकरा बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। तो मसाला भी डाल दिया। अब इसके अंदर मैं डालूँगी दो हरी मिर्च इस तरह से कटी हुई और इसी के साथ इसमें मैं डालूँगी स्वाद अनुसार नमक। नमक आपको ध्यान रखना है क्योंकि हमने चावल बनाते वक्त भी डाला था, तो आप अपने हिसाब से डालें। तो नमक डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिलाएंगे। सारी चीज़ें चावलों के अंदर अच्छे से हमें मिक्स कर देनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे मसाले सब कुछ ये चावलों के अंदर मिक्स हो चुका है। मिक्स होने के बाद अब इस स्टेज पर इसके अंदर डालेंगे वो जो हमने भिंडी को फ्राई करके रखा था वो। तो सारी भिंडी जो है वो इसके अंदर हम डाल देंगे। भिंडी को ओकरा भी कहा जाता है। तो ये सारी भिंडी मैंने डाल दी है। अब अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारे चावल है बहुत ही बढ़िया से खिले खिले और बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। अब इसके अंदर मैं डालूँगी दो से तीन चम्मच जितना हरा धनिया, एकदम ताज़ा हरा धनिया, और अच्छे से इसे मिला लेंगे। तो लीजिए तैयार है सुपर टेस्टी ये ओक्रा राइस। अब हम गैस को बंद कर लेंगे और हम दूसरी ओर बढ़ेंगे ये प्याज का रायता एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल वाला। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर लिए एक कप दही। ये ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए और ये घर की जमाई हुई है, आप मार्केट की भी ले सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने मिक्सर ले लिया और इसे अच्छे से हम इस तरह से दही को फेंट लेंगे। अच्छे से ये सॉफ्ट हो जाए तब तक इसे हमें फेंटना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दही जो है अच्छे से फेंट ली है मैंने। अब इसके अंदर मैं डालूँगी एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई। इसी के साथ मैंने यहाँ पर लिए थे दो मीडियम साइज़ के प्याज, उसे मैंने एकदम बारीक चॉप कर लिया था। आप इसे चॉपर में भी कर सकते हैं और हाथों से भी कर सकते हैं। तो ये प्याज को हम डाल देंगे और अच्छे से दोनों को दही के अंदर मिला लेंगे।
और ये बहुत ही मज़ेदार लगता है ओक्रा राइस के साथ ये रायता, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसी के साथ इसमें मैं डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, आधी चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर और ये थोड़ा सा हरा धनिया। तो हमने सारा डाल दिया है। अच्छे से इसे हम मिक्स करेंगे। तो लीजिए तैयार है सुपर टेस्टी एकदम मज़ेदार ये रेस्टोरेंट स्टाइल वाला प्याज का रायता। तो चलिए अब हम सर्विंग करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने जो ओक्रा राइस बनाए थे वो इस तरह हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये सच्ची में बहुत ही मज़ेदार लगता है खाने में। आप इस रेसिपी को एक बार तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बार बार तो आप खुद ही बनाएंगे। तो हमने ओक्रा राइस सर्व कर लिए हैं। तो लीजिए तैयार है बेस्ट कॉम्बिनेशन ओक्रा राइस और इसी के साथ रेस्टोरेंट स्टाइल वाला प्याज का रायता। तो आप इन दोनों रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी है दोनों ही। और अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।